Hello to everybody, स्वागत है आप सब लोगों का YouTube लाइब्रेरी पर आज फिर से मैं कुछ current efforts आप लोगों के लिए 11th and 12th मई से related लेकर आया हूँ उमिद करूँगा आपको इन current efforts के साथ मैं काफी additional चीजे भी सीखने को मिली गी और कोशिश करूँगा मैंनको कम से कम टाइम में within 5 minutes में complete करूँ और अच्छे से अच्छे explanation के साथ तो बिना time waste किये शुरू करते हैं हम दोस्तों defense minister ने एक 1200 करोड रुपे का sign pact sign किया है Tata powers के साथ में अपने 37th airfield को modernize करने के लिए आधुनिक करने के लिए तो अभी जो defense minister वो तो आपको पताए है राजनात सिंग जो है हमारे defense minister है तो उन्होंने IAF, Indian Air Force, प्लस आपकी ICG, Indian Coast Guard और आपकी Navy Air Force, Navy and Indian Coast Guard इन armies के लिए जो कुछ 37 field use होते हैं उन field को modernize करने के लिए आधुनिक करने के लिए 1200 करोड रुपे का एक pact sign किया है Tata Power के साथ, ये बाते आपको हमेशा ध्यान रखनी है Next दोस्तो, पंजाब board ने 10th class के जो exam थे, वो cancel कर दिये हैं और 10th के students लोगों को promote कर देंगे 11th में और किस space पर promote करेंगे? Pre board exams के जो marks हैं, उसके हिसाब से promote कर दे जाएंगे Next दोस्तो, ये पडंडा कुटुपपा कर गया इनका नाम है पडंडा कुटुपपा, ये क्या थे? ये founder थे कोडावा होकी फेस्टिवल के कोडावा होकी फेस्टिवल के founder थे जिनका हलही देहानत हो गया है 85 years इनकी age थी, ओके? आगे बढ़ते हैं, Stuart, ये photo है, इनका नाम है Stuart इनको appoint किया है Libra के CEO, इनको बनाया गया है Stuart को और Libra क्या है? Libra जो है, वो Facebook की एक cryptocurrency project है Facebook का ही हमारी जो Facebook है, उसी का एक project है cryptocurrency project, उसका नाम है Libra और उसके CEO बना दिये गया है Stuart को ज्यान रखना है, आगला है दोस्तों, photo में देखिए The World Bank, The World Bank है, उसने अभी 400 million dollar का एक loan है वो Afghanistan को provide किया है, क्योंकि Afghanistan की demand है ये COVID-19 से fight करने के लिए, तो पैसा जो है 400 million dollar का 400 million in dollar, ठीक है? Afghanistan को The World Bank ने, इससे पिछले वाले current efforts में आपने देखा होगा दोस्तों, 500 million dollar का जो loan था, वो provide किया गया था Bangladesh को actually, और लेकिन एक बात ध्यान रखना है, वो जो loan था The World Bank ने नहीं दिया था, वो दिया था ADB ने, The Asian Development Bank ने जो पिछला जो था, उसको confused नहीं होना है, उसमें, ADB ने दिया था, क्योंकि reverse में question पूछा जा सकता है, कि बांगलादेश को 500 million dollar का जो दिया गया था, help वो किस ने दी थी, तो Asian Development Bank ने दी थी, और ये The World Bank ने दी है, जो अफगालिस्तान को दी है, नेक्स्ट है, ये जो फोटो में दोस्तों दिख रहे ही हैं एक बात, और इनको अभी as a commissioner appointment किया है, किसके ब्रहान मुंबई नगर पालिका के, ठीक है दोस्तों, appointed as the commissioner of ब्रहान मुंबई municipal corporation, next है, ये आपको फोटो में जो दिख रहा है, ये बेंगोली टाइगर है दोस्तों, बेंगोल टाइगर है ये, तो अभी सुन्दरबन में जो इस साल की जो पहले 88 टाइगर हुआ करते थे, सुन्दरबन में बेंगोली टाइगर, अभी इनकी संख्या 8 बढ़ गई है और ये टोटल हो गए है 96, ठीक है दोस्तों, इद्यान रखना है आपने बेंगोली टाइगर सुन्दरबन में, इनकी काउंटिंग हुई है तो अभी 96 बढ़ सिंगापूर में एक एरपोर्ट है, जो वर्ल्ड का सब सब बेस्ट एरपोर्ट है और ये दुबारा ये वर्ल्ड बेस्ट एरपोर्ट अवार्ड से नवाजा गया है, आठ भी बार लगातार, सोचने हैं दोस्तों, लगातार आठ बार ये बेस्ट एरपोर्ट रह चुका ह और अब भी भी आट भी बार यही रहा है इसका नाम याद रखना है वान स्काइट रेक्स और कंट्री याद रखना सिंगापूर में यह दोस्तो MP गॉर्णमेंट ने जितने भी हमारे पुलिसमेन है जो कॉरोना फाइट के अगेंस्ट अपना काम कर रहे हैं उनको करमवीर मेडल से संबन करने का डिसाइड किया है करमवीर मेडल यह मेडल का नाम आपने याद रखना है एस्टेट याद रखना है ठीक है दोस्तों पुलिसमेन को कॉरोना के अगेंस्ट में फाइटिंग में काम करने के लिए करमवीर मेडल से ये दोसों journalist है यो दिख रहे हैं आपको सिर्दार वृद्राजन दिखने हैं सर्दार वृद्राजन ये journalist है तो इनको अभी the freedom of speech award से नवाजा गया है freedom of speech award of 2020 2020 का freedom of speech award और ये actually किस लिए है ये award दिया जाता है freedom of speech ये दिया जाता है एक्चुली, courageous, एक्टम साहसिक तरीके से जो जर्नलिस्म करते हैं, उन जर्नलिस्टों को यह दिया जाता है, तो यह इनको भी मिला है, नाम याद रखते हैं आपने, अगला है दोस्तो, SBI General Insurance करके, SBI का अपने एक insurance system, corporation, तो SBI General Insurance ने एक policy, insurance policy launch करी है, जिसका नाम है आरोगी सं जिवनी health insurance policy, और यह policy उनी लोगों को मिलेगी, जो कोरोना से पीडित हैं, जो जिन hospital में जो उसके against, अपना कुछ उनका relation है, उनी लोगों को मिलेगी, और उसके तहित क्या दिया जाएगा आपको, एक लाग से लेके 5 लाग तक के लमसम का hospitalization खर्चा आपको दिया जाएगा यह policy के दियान रखना है, एक लाग से 5 लाग की hospital का खर्चा दिया जाएगा इस policy के अंदर, एक से 5 लाग समका, total, ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों, जापान ने, जापान ने भी एक जो ड्रग है हमारा, रेमडिसी वियार, रेमडिसी वियार इसका actual नाम है, एक ड्रग है यह, रेमडिसी वियार, तो इस ड्रग का use, US कर रहा था, कोरोना से fight करने के लिए, लेकिन जापान इसको अभी तक allow नहीं कर रहा था, लेकिन अभी जापान ने भी इसको use करने के लिए approval दे दिया है, कि ह तो इंडिया का fuel consumption है, वो 46% के around April मन्त में, down हो गया है, fall हो गया है, 46%, यानि आप कह सकते हैं, simple language में, कि इंडिया का fuel consumption है, वो आदा हो चुका है April मन्त में, और उसका reason आपको बताने की जरूत नहीं है, क्यों है, क्योंकि अभी COVID-19 के चलते हैं, आपका transportation वगरा, और यह सब हो चुका है, राहूल देव दो फर्स्ट हिंदू पाइलेट इन पाकिस्तान एरफोर्स, जी हाँ, पाकिस्तान एरफोर्स ने एक हिंदू लड़का, जिसका नाम है राहूल देव, उसको अपनी एरफोर्स में, as a general pilot, ठीक है, as a general pilot, अपॉइंट किया है, और यह पहला लड इंपोर्डेंट है, आपको पता लगी रहा होगा वीडियो देखने के बाद, आपको वीडियो अच्छी लग रही है, इसको like करिए, comment करिए, share करिए, और चैनल को subscribe करिए, अगर नहीं है तो, अगर नहीं किया हुआ है, तो भी करिए, एक बार करना है, subscribe, आपको काफी अच